Hey everyone, welcome back to my channel. आज की video में हम डिस्कस करेंगे एक प्ले को जिसका नाम है The Duchessofmalfi. इसको लिखा था John Webster ने। इसे पब्लिश किया गया था 1623 में। इसकी सेटिंग रखी गई है माल्फी की, जो कि एक इटालियन टाउन है। ये स्टोरी है सिक्सटीन्थ सेंचुरी की। यह स्टोरी है एक डचेस की जिसने अपने से लोअर स्टाटा के पर्सन से प्यार किया और उसके ब्रदर्स को यह बात अच्छी नहीं लगी, तो फिर उन्होंने उससे रिवेंज लिया। तो ये एक ट्रेजेडी है जिसमें हम हॉरर, वायलेंस एंड रिवेंज को देखते हैं। तो आइए अब हम इसको पढ़ते हैं। तो यहाँ पे माल्फी की डचेस की बात हो रही है। माल्फी एक इटालियन टाउन है जिसको आजकल अमाल्फी बोलते हैं। तो मेनली यूरोपियन कॉन्टिनेंट में जो रूलर होता है या फिर किंग, उसे बोलते हैं ड्यूक और उसकी वाइफ को बोलते हैं डचेस। तो माल्फी के ड्यूक की डेथ हो चुकी है और उसकी वाइफ है डचेस, जिसका नाम इस प्ले में मेंशन नहीं किया हुआ। तो उसके टू ब्रदर्स हैं फर्डिनेंड एंड कार्डिनल, वो उससे मिलने आए हुए हैं। ये चाहते हैं कि डचेस अब कोई और शादी करे या किसी और के साथ रिलेशनशिप में आए, इसीलिए वो अपना एक जासूस यानी कि स्पाई वहाँ पर छोड़ के जाते हैं जिसका नाम होता है बॉसिला। और वो डचेस से कहते हैं कि वो बॉसिला को हॉर्सेस की देखभाल के लिए छोड़कर जा रहे हैं। तो अब वो उससे मिलकर वापस जा रहे हैं फ्रांस और उसे ये कह के जा रहे हैं कि ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि अगर तुम दोबारा शादी ना करो तो। और वो उनको एश्योर करती है कि मैं शादी नहीं करूँगी, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। तो बात आती है एंटोनियो की। वो डचेस का स्टूवर्ड है यानी कि उसका मैनेजर। अब वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन वो ये बात किसी को बताना नहीं चाहते। वो छिपकर शादी भी कर लेते हैं, एक दूसरे के साथ वो हस्बैंड एंड वाइफ की जैसे रहते हैं, लेकिन वो किसी को बताते नहीं हैं। ऐसे उनकी शादी को नाइन मंथ्स हो जाते हैं और बॉसला को अभी भी ये बात पता नहीं है। तो अब डचेस प्रेग्नेंट है। बॉसला को डाउट तो होता है, लेकिन फिर वो डचेस को कुछ एप्रीकोट्स देता है। अगर वो इसे खाएगी तो उसे पेन होगा और उसे पता चल जाएगा कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं। तो एप्रिकॉट्स खाकर डचेस बीमार हो जाती है और उसे लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है। तो अब एंटोनियो इस डिलीवरी को भी सीक्रेट रखना चाहता है और वो एक सर्वेंट की हेल्प लेता है जिसका नाम होता है डेलियो। लेकिन फिर भी पता नहीं कहाँ से बॉसला को रियलिटी पता चल जाती है। उसको ये भी पता चल जाता है कि एंटोनियो ने एक बच्चे के लिए हॉरोस्कोप भी बनवाई है। तो अब वो कार्डिनल एंड फर्डिनेंड को लेटर्स लिखकर बता देता है कि उसको ये पता चला है डचेस के बारे में। तो इस बात को पढ़कर दोनों ब्रदर शॉक्ड रह जाते हैं और गुस्से से भर जाते हैं। फर्डिनेंड का गुस्सा थोड़ा ज़्यादा है, कार्डिनल फिर भी अपने आप को थोड़ा काम रखता है। उन्हें नहीं पता था कि डचेस ने शादी की थी एंटोनियो से, फिर उसे बेबी हुआ है। उन्हें लगता था कि वो बिना शादी के माँ बनी है। तो अब दोनों ब्रदर्स उस बच्चे के फादर को ढूंढने लगते हैं, लेकिन कैसे भी करके वो बच्चे के फादर को नहीं ढूंढ पाते और ऐसे टू इयर्स और निकल जाते हैं। इन दो सालों में भी डचेस ने दो बच्चों को और जन्म दिया। जब बॉसिला उन्हें इस बारे में बताता है तो अब वो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाते और डचेस के पास आ जाते हैं। डचेस को उनके गुस्से को फेस करना पड़ता है और फर्डिनेंड उससे कहता है कि तुम मुझे अपने लवर के बारे में ना ही बताओ तो अच्छा है, वरना उसके साथ क्या होगा ये मैं भी नहीं जानता। तो अब फर्डिनेंड डचेस को डिसोन कर देता है। तो अब डचेस को एंटोनियो की बहुत फिक्र होने लगती है, उसको ये डर सताने लगता है कि कहीं एंटोनियो की सच्चाई बाहर ना आ जाए। तो वो उसे बचाने के लिए उस पर एक चोरी का इल्ज़ाम लगा देती है और उसे कहीं दूर भेज देती है ताकि सबको ये लगे कि चोरी के कारण उसे यहाँ से निकाला गया है। तो अब बॉसिला डचेस के सामने एंटोनियो को डिफेंड करता है। वो उसे कहता है कि एंटोनियो इनोसेंट है और आपने बिना वजह उसे पनिश किया, उसे यहाँ से बैनिश करके। वो ये सब जानबूझ के कह रहा था ताकि डचेस उसको सच्चाई बता दे, और ऐसा ही होता है, डचेस उसको बता देती है कि उन्होंने सीक्रेटली मैरिज की हुई है और अपने भाइयों से बचाने के लिए उसने एंटोनियो को दूर भेजा है। अब बॉसलो भी प्रिटेंड करता है कि वो उनके साथ है और डचेस उस पर यकीन भी कर लेती है और उसे कुछ पैसे देती है कि एंटोनियो को वो जाकर दे आए। और साथ ही वो बॉसला को मैसेज देती है कि वो जाकर एंटोनियो को बता दे कि वो जल्दी उससे मिलने आएगी। तो बॉसला ये सारी इन्फॉर्मेशन कार्डिनल एंड फर्डिनेंड को दे देता है और जब डचेस एंटोनियो को मिलने जा रही होती है तो कार्डिनल उन्हें पकड़ लेता है। तो अब डचेस एंटोनियो को मिलान भाग जाने को कहती है अपने एल्डेस्ट सन के साथ। तो अब डचेस एंड उसके बच्चों को कैद कर लिया जाता है। फर्डिनेंड उन्हें बहुत टॉर्चर करता है और किसी और की डेड बॉडीज लाकर उनके सामने रख देता है ताकि उन लोगों को यकीन हो जाए कि एंटोनियो और उसके बच्चे मर चुकी हैं। लेकिन ये सब देखकर भी डचेस की हिम्मत नहीं टूटती, वो अभी भी काम है। फर्डिनेंड उसे और टॉर्चर करता है तो अब बॉसिला भी उसे ऐसा करने को मना करता है। वो डचेस को डराने के लिए एग्जीक्यूशनर्स भी भेजता है, लेकिन डचेस को इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो सोचती है कि मरने के बाद वो अपनी फैमिली से मिलेगी। तो अब जो एग्जीक्यूशनर्स उस प्रिजन में आए हुए हैं वो पहले तो डचेस को गला घोट कर मार देती हैं, फिर उसके बच्चों को एंड उसकी सर्वेंट को। अब डचेस की डेड बॉडी देखकर फर्डिनेंड बिल्कुल पागल हो जाता है। वो इसके लिए बॉसिला को ब्लेम करता है कि उसने उसके सारे ऑर्डर्स को फॉलो किया, वो उसे रोक भी सकता था। वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता और पूरी तरह से पागल हो जाता है, इंसेन हो जाता है। अब थोड़े टाइम के लिए डचेस की सांसें फिर से वापस आती है, वो आंखें खोलती है तो बॉसिलो उसे बताता है कि तुम्हारा हस्बैंड एंड तुम्हारा एल्डेस्ट सन अभी जिंदा है। ये सुनकर फाइनली वो मर जाती है। उसके दूसरे ब्रदर कार्डिनल को उसकी डेथ से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। वो अभी भी बॉसला को मनी ऑफर करता है कि वो अगर एंटोनियो को मार सके तो। वो ये सब कुछ उसकी प्रॉपर्टी को सीज करने के लिए कर। वो डचेस को शादी भी इसलिए नहीं करने देना चाहता था ताकि वो उसकी प्रॉपर्टी को छीन सके। वहाँ पे एंटोनियो अभी भी अनजान है कि उसकी वाइफ एंड उसके बच्चों के साथ क्या हुआ है। तो अब यहाँ पे बात आती है जूलिया की, जो कि कार्डिनल की मिस्ट्रेस है, लेकिन वो बॉसलो को चाहती है, उससे प्यार करती है। और बॉसलो उसके थ्रू कार्डिनल से एडमिट करवाता है कि डचेस के मर्डर में उसका हाथ है। तो एंड में कार्डिनल जूलिया का मर्डर कर देता है कि उसने उसे धोखा दिया और वो बॉसलो को कहता है कि अगर तुम जूलिया की डेड बॉडी को ठिकाने लगाने में मेरी हेल्प करोगे
और एंटोनियो को मारने में हेल्प करोगी तो मैं तुम्हें रिवॉर्ड दूंगा। अब बॉसिला उसके सामने तो हाँ कह देता है, लेकिन इन रियलिटी अब वो भी एंटोनियो को बचाना चाहता है।
अब एंटोनियो कार्डिनल से मिलने आया होता है और उसके रूम के बाहर खड़ा होता है, तो बार्सिलो गलती से उस पर अटैक कर देता है और फिर वो मर जाता है और फिर वो कार्डिनल को भी मार डालता है। और बाद में फर्डिनेंड आ जाता है और इस लड़ाई में उसकी भी इंजरीज होती हैं और फिर बाद में उसकी भी डेथ हो जाती है। तो अब लास्ट में डेलियो डचेस के एल्डेस्ट सन के साथ आता है। इन सब इंसिडेंट्स के बाद डचेस का वो बेटा ही बचा है, तो वहाँ के लोग ये डिसाइड करते हैं कि वो अब इस बच्चे को ही बड़ा करेंगे और यही उनका सक्सेसर है, मीन्स अब यही उनका नेक्स्ट ड्यूक बनेगा। तो गाइस यहीं पर इस प्ले की एंडिंग हो जाती है। तो ये एक टिपिकल ट्रैजिक प्ले है जिसमें रिवेंज ही रिवेंज है। आई होप आपको इसकी स्टोरी समझ में आई होगी। आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि नेक्स्ट आप कौन से प्ले या नॉवल को समझना चाहते हो। Till then take care and see you in the next video.